हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग स्वागते आपके अपना चैनल पे दा सिक्रेट बिहाइंड सैंस में दोस्तों हम सभी जानते हैं कि पक्षी हवा में उड़ते हैं परंतु क्या आपने सोचा है कि ये पक्षी आकास में इतनी उच्छाई तक ऐसे उड़ते हैं आप कोगे कि इनके पास तो पंक है इसलिए ये हवा में इतनी उच्छाई तक उड़ लेते हैं वास्ता में इसका जबाब इतना सीधा साधा नहीं है केवल पंकों से उड़ना संभव नहीं है अगर पंकों से ये उड़ना होता तो आज मुर्गी भी हवा में उड़ती तो आईए जानते हैं इसका जबाब वीडियो को पूरा देखना तो चलिए सुरू करते हैं एक उड़ने वाले पक्षी में चार गुण पाए जाते हैं फिजिकले स्ट्रक्चर, स्ट्रेंथ, वेट और स्पीड इन सब बातों का ध्यानदा के ही पक्षी उड़ पाते हैं जैसे कि उड़ने वाले पक्षी हलके होते हैं और इनके पंखे एकदम चिकने होते हैं भारी जवडे की बजाए इनके पास हलकी चोच होती है जो की इनके सरीर को हलका बनाती है तो आईए जानते हैं कि पक्षी पंक के सारे किस परकार उड़ते हैं पक्षी के पंकों के उपरी सता बुड़ी होती है तता नीचरी सता सपाट होती है उपरी सता पर वायू की गती तेज होती है इससे पंक के उपर वायू का कम दवाब होता है इससे नीचे का हवा उपर उठकर उस कम दवाव वाले छेतर की और जाने लगती है पक्षी को इससे उड़ने वाला बल मिलता है इसी कारण पक्षी हवा में तेजी से उड़ जाते हैं एरोप्लेन को भी इसी सिधान्त में बनाया गया है एरोप्लेन और पक्षी एक ही तरह उड़ते हैं उमीद दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको कोई भी सबाह ले तो नीचे कमेंट बॉक्स पे जरूर कमेंट करें अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किये बिना मत जाएए क्योंकि हम ऐसी वीडियो बनाते रहते हैं हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ जब तक के लिए जैहें ये भारत